हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में सॉल्व करेंगे हमारे प्रैक्टिस पेपर का सेक्शन सी का क्वेश्चन नंबर 26। और यदि आपको इस पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना है तो वो आपको इस पेपर के सॉल्यूशन के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। चलिए तो देख लेते हैं इस क्वेश्चन में हमको क्या दे रखा है। देखिए इन्होंने बोला है the LCM of 6 की पावर 4, 8 की पावर 2 and k is 12 की power 4, where k is a positive integer, find the smallest value of k, show your step। देखिए इन्होंने क्या दे रखा है, 6 की पावर 4 और 8 की पावर 2 एंड k का जो LCM है वो दे रखा है 12 की पावर 4। ठीक है, आपको क्या करना है, k की एक स्मॉलेस्ट वैल्यू निकालना है। हाँ, आप इसको ध्यान देना, k की आपको स्मॉलेस्ट वैल्यू निकालनी है, है ना, यानी k की और भी वैल्यू हो सकती है बट आपको सबसे छोटी वैल्यू आपको बतानी है। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप जैसे हम किसी भी नंबर का LCM निकालते हैं तो उसके प्राइम फैक्टर निकालते हैं, उसी तरीके से आप इन तीनों के भी प्राइम फैक्टर निकाल लीजिए। देखिए सबसे पहले इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो प्राइम फैक्टर्स ऑफ 6 की पावर 4, तो इसके जो प्राइम फैक्टर है वो क्या हो जाएंगे। देखो 6 को हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं 2 इंटू 3 और पावर 4 है, तो इसको यदि हम अलग करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2 की पावर 4 हो जाएगी और 3 की पावर भी 4 हो जाएगी। उसी तरीके से हम इसका निकालेंगे दूसरे वाले का, प्राइम फैक्टर्स ऑफ 8 की पावर 2, तो 8 को हम कैसे लिख सकते हैं, 2 इंटू 2 इंटू 2, ठीक है, और पावर 2 है, तो इसको यदि हम अलग अलग करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 2 की पावर 3 और ऊपर पावर 2 है, यानी कि 2 की पावर कितनी हो जाएगी, 6, तो ये हो गई 2 3 6 है ना, ठीक है, तो 2 की पावर यहाँ पे 6 आ गई। उसके बाद आपको निकालना है k, तो k तो एक सिंगल नंबर है, ठीक है, तो उसके तो क्या ही फैक्टर निकलेंगे, ठीक है, तो k तो हमारा सिंगल, k तो हमको फाइंड आउट ही करना है, ठीक है। तो अब हम निकालेंगे जो LCM दे रखा है उसके फैक्टर। Now 12 की पावर 4 के, इसका यदि हम फैक्टर निकालें तो 12 को हम कैसे लिख सकते हैं, 2 इंटू 2 इंटू 3 ऐसा लिख सकते हैं, पावर 4 है, यानी कि 2 की पावर 2 और 3 की पावर 4 आ गई। और इसको यदि हम आगे देखेंगे तो इसका मल्टीप्लाई इसमें भी होगा, तो ये कितना हो जाएगा, 4 2 जा 8 हो जाएगा और 3 की पावर भी कितनी हो जाएगी, 4 हो जाएगी। देखिए तो अब हमको मालूम है कि जब भी हम किसी भी नंबर के LCM निकालते हैं तो उसके प्राइम फैक्टर की हाईएस्ट पावर देखते हैं, ठीक है, HCF में हम मिनिमम पावर देखते हैं जो लोएस्ट पावर होती है, और जो LCM निकालते हैं उसमें हम हाईएस्ट पावर देखते हैं। तो देखो यहाँ पे हमने इसके जो फैक्टर लिखे थे वो कितने थे, 2 की पावर 4 और 3 की पावर 4, ठीक है, तो इसमें 2 की हाईएस्ट पावर कितनी है, 4 है। यहाँ पे अगर हम देखें 2 की हाईएस्ट पावर 6 है, और यदि हम LCM में देखें तो 2 की पावर 8 है, यानी कि इसमें तो है नहीं, यानी कि जो k की वैल्यू होगी उसमें कहीं ना कहीं 2 की पावर 8 जरूर आई होगी, ठीक है, तभी तो वो LCM में आया, क्योंकि यहाँ पे तो कोई हाईएस्ट पावर 8 है नहीं, ठीक है, यानी 2 की जो पावर होगी 8 k में तो आएगी कंपलसरी है। उसके बाद आगे अगर हम देखें k की जो हाईएस्ट पावर LCM में दे रखी 3 की पावर 4 दे रखी है, जो कि हमको यहाँ पे पहले वाले फैक्टर में वो मिल गई है, ठीक है, यानी 3 की पावर 4 तो अलग से लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी हमने लिख रखी है, हाईएस्ट पावर मिल गई हमको 3 की पावर 4।
यानी कि जो k की वैल्यू रहेगी वो कितनी रहेगी, 2 की पावर 8। या आपको इसको नंबर में लिखना है तो आप इसको फाइंड आउट कर लीजिए, ये आएगा अराउंड 256। ठीक है, तो यानी k की जो स्मॉलेस्ट वैल्यू रहेगी, ठीक है, हैंस आप यहाँ पे प्रॉपर लिखेंगे कंपेयर प्राइम फैक्टर्स ऑफ 6 की पावर 4, 8 की पावर 2 एंड 12 की power 4। So it is clear that smallest value of k is कितनी हो जाएगी 2 की पावर 8 और हम लिख सकते हैं इसको 256। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको थोड़ा सा भी डाउट रहता है इस क्वेश्चन में तो आप हमको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.